जय श्री श्याम दोस्तों, आज हम बनाएंगे Punjab का फेमस Phulkari Pulao. Phulkari Pulao बनाने के लिए हमें चाहिए है एक चौथाई कप बासमती चावल, एक चौथाई कप Golden Silla चावल, एक चौथाई कप साबरमती चावल, एक चौथाई कप परमल चावल। चारों तरह के चावल को अच्छे से साफ़ पानी से दो से तीन बार धो लेंगे और भिगोकर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। इसी के साथ कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डालेंगे डेढ़ लीटर के करीब पानी और इस पानी में निचोड़ देंगे आधा नींबू का रस, जिससे कि हमारे जो चावल हैं वो बिल्कुल सफ़ेद और खिले खिले बनेंगे। पंद्रह बीस मिनट के बाद चावल का भिगोकर रखा हुआ था जहां हमने उसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और चावल को उबलने के लिए हम कढ़ाई में रख देंगे। एक बॉयल आते ही हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप खसखस। खसखस डालकर हम इसे फिर से ढककर सत्तर प्रतिशत चावल के पकने तक पका लेंगे। इस बात का ध्यान रखें कि चावल को सत्तर प्रतिशत तक ही पकाना है, क्योंकि उसके बाद हमें इसको दोबारा तड़के में फिर से पकाना होगा। अब हम तड़का बनाने के लिए लेंगे यहाँ पर बटर। बटर आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। और इसी के साथ हम लेंगे यहाँ पर आठ से दस काजू, आठ से दस किशमिश, आठ से दस बादाम। इसी के साथ हम सभी खड़े मसाले लेंगे। खड़े मसाले में मैंने लिया है एक पत्ता तेज पत्ते का। तेज पत्ते के साथ हमने यहाँ पर लिए हैं दो लौंग, दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, आठ से दस काली मिर्च और एक Star anise लिया है। इसी के साथ हम लेंगे एक चौथाई कप मटर के दाने, एक चौथाई कप कटी हुई गाजर, एक चौथाई कप बीन्स कटे हुए हैं और इनको अच्छे से हम कुक कर लेंगे। कुक हमें इतना करना है कि यह क्रंची होने तक कुक कर लें। इसी के साथ हमने यहाँ पर डाला है सौ ग्राम पनीर। पनीर डालकर भी हम इसे ब्राउन कलर आने तक कुक कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे बॉईल किए हुए राइस और साथ ही साथ स्वाद अनुसार नमक और हल्के हाथ से हमें इसे मिला लेना है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि बिल्कुल हल्के हाथ से चावल को मिक्स करें ताकि चावल जो हैं टूटे नहीं, क्योंकि चावल हमारे कुक हुए हुए हैं इसलिए। इसी के साथ हमने यहाँ पर लिया है एक चौथाई कप दूध। दूध में मैंने आठ से दस धागे केसर के भिगो कर रखे थे। केसर वाला दूध अब हम इस चावल में डाल देंगे और ढककर हम इसे पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। और पाँच मिनट पकने के बाद आप देख सकते हैं एकदम से खिला खिला हमारा पंजाबी Phulkari Pulao जो है वो बनकर रेडी हो चुका है। देखिए कितना ही अच्छा हमारा जो है Punjab का मशहूर पंजाबी Phulkari Pulao बनकर रेडी हो चुका है। Thank you दोस्तों।